और आपने जो ये मुद्दा जो पूछा है, ये बड़ा चिंतनीय मुद्दा है। इसके बारे में मैंने अधिकारियों से बात भी की है और शीघ्र ही जो भी इसका कल्प्रिट होगा वो पकड़ा जाएगा।
से अगर बात करें तो इसमें घी बनाने वाली फैक्ट्री की, वहाँ पे डंपिंग स्टेशन में जैसे मरे हुए पशु वहाँ फेंक देते हैं, उसमें गौ भी है और भी है, और लोग वो जो कि पूजा करने के लिए घी यूज़ करते हैं, सोचते हैं कि लोग ना सस्ता घी हो, उसके लिए वो घी यूज होता है।
आपकी बात बिल्कुल सही है और बहुत दुखद है।
जैसे मिलगेट की रोड को लेके कई लोगों ने वहाँ हवन किया, सरकार को और विधायक जी को, मंत्री जी को सद्बुद्धि दे, उसी तरह किसी ने धरना दिया और लोग उसको कहते हैं कि मसाज कराना हो तो उस रोड पे जाए, तो उस मका मसाज की दुकानें कब तक बंद होंगी?
देखिए, पचास साल से उस रोड की कैसी हालत थी।
जैसे कि मुख्यमंत्री की एक योजना थी आयुष्मान और चिरायु योजना, उसके लिए प्रचार के लिए हम लोग देख रहे हैं फिलहाल आपके बैनर पोस्टर तो लगे हैं, नगर निगम में हाउस टैक्स भरिए और छूट पाइए, लेकिन वो जो एक तरह से बहुत बड़ी योजना थी, गरीब लोगों के जो लाभ होने वाला था, उसका कहीं प्रचार नहीं किया जा रहा है।
देखिए, वो जो प्रचार की बात है, ये जो और हाउस टैक्स की बात है, ये अलग अलग चीज़ें हैं।
सर उसमें मिस्टेक भी बहुत है जी, बहुत सारी गलतियां हैं जो कि एक तरह से वो कर रहे हैं, तो उसको दुरुस्त करने के लिए भी आप लोगों ने, आप लोगों की तरफ से कोई ऐसे कैंपेन नहीं लगाए गए।
आप ये देखिए ना,
जो आपके कार्यकाल में एयरपोर्ट का काम हर बार जब बात होती है आप एयरपोर्ट का जिक्र करते हैं और लोगों में ये था कि एयरपोर्ट बन रहा है, बहुत बड़ी यहाँ पे इंडस्ट्री लगेंगे, बहुत सारा बिजनेस होगा, उसी बीच में केंद्रीय मंत्री का एक बयान आता है, उसके बाद प्रॉपर्टी ऊपर थी वो धड़ाम से गिरती है, तो उसको लेके जहाँ 20 लाख रुपए एकड़ था वो आ, मतलब कि सौ सौ करोड़ रुपए एकड़ हो गया था, तो अब प्रॉपर्टी डमाडोल सा बताया जा रहा है। आपको लगता है ऐसी स्थिति हो रही है?
एयरपोर्ट इसलिए नहीं बना रहे कि प्रॉपर्टी का दाम बढ़े या घटे।
इन्होंने एक पोस्टर का है, तरुण जैन आपके कोषाध्यक्ष है, उनका बैनर फाड़ने के लिए बड़े चर्चा हो रहा है, अलग अलग, जैसे कि कोई किसी के ऊपर एक तरह से ब्लेम कर रहा है, कोई किसी के ऊपर कर रहा है। आपको क्या लगता है कि अगर तरुण जैन ने मकर संक्रांति के और इसके लोहड़ी के उपलक्ष्य में बैनर लगा दिए, उसमें कि पूरे राष्ट्रीय नेताओं की फ़ोटो और हरियाणा के मुख्यमंत्री और साथ में ओपी धन के जो प्रदेश अध्यक्ष उनकी लगा, और उन बैनरों को उतार के अभी जितने भी बैनर है या तो उसमें कि हाउस टैक्स के वो लगे हुए हैं बोर्ड की, हाँ हाउस टैक्स की छूट दी गई है, या फिर चौधरी वीरेंद्र सिंह के बैनर लगे हुए हैं, ये क्या आपके सामने कोई मामला आया है?
मेरे मुझे कोई जो आप ये बात कर रहे हैं संज्ञान में नहीं है मेरे। बैनर्स तो दुनिया लगाती है और समय समय के बाद।
जहाँ आप लोग बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की बात करते हैं, वहीं पे संदीप सिंह खेल मंत्री जो आपके हैं, उनके ऊपर एक महिला ने आलोचना लगाए, आरोप लगाए, उसको लेकर आप क्या कहेंगे? सरकार का क्या कदम होना चाहिए था, सरकार का क्या रवैया होना चाहिए था उसके आरोप लगने के बाद?
लॉ ऑफ द लैंड जो इस धरती का नियम है वो चलना चाहिए। दाख
मैं सर राहुल गांधी की बात, पिछले वर्षों में हम नहीं जाना चाहते, राहुल गांधी की हम बात करें, इस समय राहुल गांधी पूरे भारत की जो यात्रा कर रहे हैं उसका असर हरियाणा में कितना पड़ने वाला आने वाले चुनाव में?
जब आप कोई प्रश्न पूछते हैं मैं आपको पूरा समय देता हूँ, और आपको उत्तर भी मेरा सुनना चाहिए। कुछ लोग कोशिश करते हैं कि उंगली कटाकर शहीद हो जाएँ, लेकिन राहुल जी तो बिना उंगली कटाए शहीद होने का नाटक कर रहे हैं। मतलब कौन कौन सा भारत जोड़ रहे हैं ये? इनसे परिवार जुड़ता नहीं है।
नमस्कार, मैं रमेश शर्मा, आप देख रहे हैं RSN EXPRESS. इस वक्त हमारे साथ हैं हिसार से विधायक और कैबिनेट मंत्री डॉक्टर कमल गुप्ता जी। हम बात करेंगे हिसार की समस्याओं को लेकर, विस्तार से जानकारी लेंगे, डॉक्टर साहब से बातचीत करेंगे। और पहला मुद्दा जो बात करें कि कल की जो घटना है, डंपिंग स्टेशन के साथ में नकली घी बनाने वाली फैक्ट्री वहाँ पकड़ी गई एक तरह से, उस पर हम विस्तार से जानेंगे। सर नमस्कार।
नमस्कार रमेश जी, पहले तो मैं आपको और आपके इस चैनल के माध्यम से पूरे हिसार वासियों को नए वर्ष की शुभकामनाएँ देता हूँ और भगवान से ये मंगल कामना करता हूँ कि सभी के सभी परिवारों में सभी स्वस्थ रहें, खुश रहें और उनके व्यापार में तरक्की हो, बरकत हो। और आपने जो ये मुद्दा जो पूछा है ये बड़ा चिंतनीय मुद्दा है। इसके बारे में मैंने अधिकारियों से बात भी की है और शीघ्र ही जो भी इसका कल्पित होगा वो पकड़ा जाएगा और पकड़ने के बाद उसके विरुद्ध कार्रवाई तकड़ी करेंगे हम।
जी डॉक्टर साहब, समय समय पे सीएम फ्लाइंग की इस तरह की टीम होती है जो कि इस तरह की फैक्ट्री नकली घी बनाने वाले हो गए, नकली प्रोडक्ट बनाने वाले, उनको पकड़ लेते हैं। उसके बावजूद वो वहाँ से फिर दोबारा से कहीं और उन्होंने प्लांट लगा के फिर दोबारा से वो कार्य शुरू कर देते हैं। ये कैसा?
नहीं, देखिए, जो भी जो भी <coughs> जुल्म होता है, कहीं भी कोई कल्पित होता है तो वो पकड़ा ही जाएगा और पकड़ने के बाद उसको सज़ा हम दिलवाएँगे।
जी, तो सबसे अगर बात करें तो इसमें घी बनाने वाली फैक्ट्री की, वहाँ पे डंपिंग स्टेशन में जैसे मरे हुए पशु वहाँ फेंक देते हैं, उसमें गौ भी है और भी है, और लोग वो जो कि पूजा करने के लिए घी यूज़ करते हैं, सोचते हैं कि लोग ना सस्ता घी हो, उसके लिए वो घी यूज होता है।
आपकी बात बिल्कुल सही है और बहुत दुखद है, इसमें कोई शक नहीं। ये हमारे हिंदू लोगों की भावनाओं को से के साथ बड़ा अत्याचार है और ये नहीं होना चाहिए। और ये मैं आपको बड़े दावे के साथ कह रहा हूँ कि कल्पित जो भी है वो बचेगा नहीं।
जी, जैसे आपका डिपार्टमेंट है नगर निगम के, हम हम बात करें तो हाउस टैक्स को लेके ये ऐसी कंपनी सर्वे करेगी, उसके बाद जितने भी पार्षद थे मेरे से यहाँ से बजट बना के एक तरह से वो करके कि उस कंपनी ने घपला किया, गड़बड़ी की, उसका सरकार को सौंप दिया। अब दोबारा से गलतियाँ वो करके गए और यहाँ नगर निगम में यहाँ के जो प्रशासनिक अधिकारी जितने भी टीम लग के उनको दुरुस्त करने में लगे हुए हैं। इस पर किस तरह से आप देख रहे हैं?
नहीं, देखिए, कोई भी जो काम है वो नियम से है। चार साल पहले इस कंपनी को आ, हमारी सरकार ने एग्रीमेंट किया। उस एग्रीमेंट के हिसाब से जो उनका पैसा था वो तय हुआ। तय होने के बाद उन्होंने हमें एक डाटा दिया और डाटे में उन्होंने अपने आप जो गलतियाँ थी वो स्वयं भी तीन लाख दस हज़ार, बयालीस लाख पिचहत्तर हज़ार में से जो उनकी गलतियाँ आई वो उन्होंने ठीक की। ठीक करने के बाद उन्होंने डाटा दिया और डाटा हमारे, हमने अपने अधिकारियों को दिया। हमारी 89 यूएलबी हैं, इसमें 11 तो निगम हैं, 23 परिषद हैं और 55 जो हैं वो पालिकाएँ हैं। हमने अपनी इन पालिकाओं के, परिषद के और निगम के ऑफिसर्स, अधिकारी, कर्मचारियों को वो डाटा सौंप दिया और उसमें कंडीशन ये थी कि 10 परसेंट जो है, यानी कि बयालीस लाख पचहत्तर हज़ार का 10 परसेंट चार लाख सत्ताईस हज़ार हुआ। उन्होंने चार लाख सत्ताईस हज़ार का सैंपल रैंडम चेक किया। अब उसमें जो गलतियां निकली वो पाँच परसेंट से कम थी। तो जब पाँच परसेंट से कम थी तो उनकी जो एग्रीमेंट था उस एग्रीमेंट के हिसाब से चार पॉइंट टू परसेंट गलतियाँ थी और पाँच परसेंट से अगर गलती ज़्यादा होती तो हम कंपनी पर कार्रवाई करते। लेकिन क्योंकि गलतियाँ चार पॉइंट टू परसेंट थी, अब ये बात भी ठीक है कि अब वो डाटा हमने एनडीसी पोर्टल पर लाइव कर दिया, आज भी गलतियाँ आ रही हैं, लेकिन जो एग्रीमेंट है, एग्रीमेंट में ये था कि जो ten percent at random check करेंगे उसमें पाँच परसेंट अगर गलतियाँ निकलेंगी, उससे अधिक निकलेंगी तो वो दोषी होगा। अब इसका मतलब ये नहीं होता कि बाकी जो अड़तीस लाख प्रॉपर्टी बची उनमें गलतियाँ नहीं हैं। एक तो ये बात। दूसरी बात, जो हम हमने अब जो गलतियाँ निकल रही हैं ये भी लगभग दो लाख पचास हज़ार गलतियाँ ऑब्जेक्शंस आए हैं। दो लाख पचास हज़ार में से एक लाख दस हज़ार हमने ठीक कर दिए और इसमें भी <coughs> अस्सी हज़ार जो हैं ऑब्जेक्शंस वो गलत थे, उनको हमने रिजेक्ट किया है। तो और फिर ये जो गलतियाँ जो निकल रही हैं ये भी कुछ मैंडेटरी होती हैं, कुछ नॉन मैंडेटरी होती हैं। मान लो किसी के नाम के स्पेलिंग गलत हो गया, किसी का फ़ोन नंबर गलत हो गया, किसी का दो चार मीटर ऊपर ज़्यादा हो गया, तो ये गलतियाँ कोई प्रभावी गलतियाँ नहीं होती हैं। इनको हम, हालांकि गलतियों की गिनती में तो आ जाती हैं, लेकिन इन गलतियों का कंपनी के ऊपर, क्योंकि ये नॉन मैंडेटरी गलतियां हैं, इसलिए ये गलतियों में उस जो इकरारनामा है उनमें ये गलतियां नहीं मानी जाती हैं। तो ठीक है, हम मानते हैं कि लोगों को दिक्कत भी है, लेकिन अपने आप में ये बड़े गौरव की बात है कि भारतीय जनता पार्टी ने ये एक साहस किया, भारतीय जनता पार्टी ने नोटबंदी का साहस किया, भारतीय जनता पार्टी ने जीएसटी का साहस किया, भारतीय जनता पार्टी ने जो डिपो होल्डर्स का ऑनलाइन करने का साहस किया और भारतीय जनता पार्टी ने ही बयालीस लाख पचहत्तर हज़ार प्रॉपर्टियों को कलमबद्ध करने का काम किया। ये छोटी बात नहीं है, इतने बड़े अंक में गलतियां स्वाभाविक हैं। हमारा
लेकिन भुगत तो आप लोग रहे हैं, आपका डिपार्टमेंट भुगत रहा है, यहाँ के जो निगम
अभी आप मेरी बात मेरी बात तो रमेश जी पूरी सुनिए ना। मैं आपको डाटा देता हूँ, मैं बिना डाटे के नहीं बोलता हूँ। हमने 2003 से लेकर 2014 तक का डाटा देखा। उस समय हमारी जो प्रॉपर्टियाँ होती थी वो लगभग 24 एक लाख होती थी। 24 लाख प्रॉपर्टियों में जो लोग टैक्स देते थे वो तीन लाख टैक्स देते थे। और जो तीन लाख टैक्स देते थे उनका टैक्स होता था पिचहत्तर करोड़ रुपए पर साल। ये एवरेज की बात कर रहा हूँ मैं। 24 लाख प्रॉपर्टी, तीन लाख लोग टैक्स दे रहे हैं, यानी कि 21 लाख लोग टैक्स ही नहीं दे रहे। और उनकी जो कलेक्शन आती थी वो पिचहत्तर करोड़ आती थी सालाना एवरेज। फिर हमने 2013 से लेकर 2013-14 से लेकर 2022 तक का आंकड़ा देखा। इसमें हमारी प्रॉपर्टी की जो एवरेज है वो 30 लाख हो गई। 30 लाख में से 7 लाख लोग टैक्स देते हैं, यानी कि 23 लाख तो टैक्स नहीं देते। और इसका जो टैक्स कलेक्शन है वो हमारा आता था सवा चार सौ करोड़ एवरेज। अब प्रॉपर्टी हो गई बयालीस लाख पिचहत्तर हज़ार। आफ्टर ऑल ये इतना बड़ा जो स्वेल कर गया, इसको कौन चेक करेगा? कांग्रेस में तो ये हिम्मत ही नहीं कि ऐसे काम करे। वो तो तीन लाख में और पिचहत्तर करोड़ में बैठी थी। हम सवा चार सौ करोड़ में आए। और अब जो मैं कह रहा हूँ कि बयालीस लाख पिचहत्तर हज़ार जो प्रॉपर्टी से जो टैक्स आएगा वो एक हज़ार करोड़ से ज़्यादा आएगा। तो जब हम इस किसी नए सिस्टम में जाते हैं तो ये गलतियाँ, ये दिक्कतें जिसको हम टीथिंग प्रॉब्लम कहते हैं। जब बच्चे के दांत आते हैं तो प्रॉब्लम आती है कि नहीं आती है? अब आप ये कहोगे बच्चे के तो दांत ही नहीं आने चाहिए। अरे दांत मजबूत होने के लिए शुरू शुरू में आते हैं तो थोड़ी टीथिंग प्रॉब्लम होती है। तो इस तरह से जब भी हम कोई सिस्टम नया करते हैं, हमने जब डिपो होल्डर का ऑनलाइन सिस्टम किया तो वो डिपो होल्डर कहते थे कि दादी तेरे तो अंगूठे की रेखाएँ जो हैं वो घिस गई, और वो उस सिस्टम को फेल करने में लगे हुए थे। लेकिन आज भी कुछ लोग इस सिस्टम को फेल करने में लगे हुए हैं, लेकिन हम बड़े साहस से हम ये सिस्टम को लाए हैं, इसको इम्प्लीमेंट करेंगे और जो सुधार होगा वो हम करेंगे। भले ही लोगों को भी थोड़ी दिक्कत है, सरकार को भी थोड़ी दिक्कत है, कर्मचारियों को भी थोड़ी दिक्कत है, दिक्कतें तो हुआ ही करती हैं।
जी, जैसे मिलगेट की रोड को लेके कई लोगों ने वहाँ हवन किया, सरकार को और विधायक जी को, मंत्री जी को सद्बुद्धि दे, उसी तरह किसी ने धरना दिया और लोग उसको कहते हैं कि मसाज कराना हो तो उस रोड पे जाए, तो उस मका मसाज की दुकानें कब तक बंद होंगी?
देखिए, पचास साल से उस रोड की कैसी हालत थी ये शायद आपको याद नहीं है। वो रोड हमने ही बनवाई थी और उस रोड पर, वहाँ मिल गेट पर, वहाँ लोगों के प्लाट की कीमत, घरों की कीमत और उनका रहने का स्टैंडर्ड कितना बढ़िया हो गया था। ये एक अलग बात है कि सब्जी मंडी भी हमने ही वहाँ शिफ्ट कराई और जब सब्जी मंडी वहाँ शिफ्ट कराई तो बड़े हैवी व्हीकल उस रोड पर आने लगे, इसलिए वो सड़क टूट गई है। और टूटने के बाद ये भी मैं आपको जानकारी में दे दूँ कि माननीय मुख्यमंत्री जी ने मुझे 25 करोड़ रुपए, उन्होंने कहा कि 25 करोड़ रुपए की कोई काम करवाओ, और इसमें मैंने ये 9 करोड़ रुपए इस सड़क को ठीक करवाने में लगेंगे। मैंने 25 करोड़ के काम भेजे, जिसमें 9 करोड़ की ये अकेली सड़क है, फोर लेन सीमेंट की बनेगी और ये अप्रूव हो चुकी है, इसका पैसा हमें मिल चुका है और टेंडर शायद लग गया होगा और ये सड़क बनेगी तो इसको भी हम ही बनवाएंगे, कांग्रेस नहीं बनवाएगी।
तो शहर में अगर सीसीटीवी कैमरे की बात करें, बहुत बार बातें भी होती है, चर्चाएं भी होती हैं। राजगुरु मार्केट की भी जैसे डॉक्टर सुभाष चंद्रा का उनका बजट आया था और वहाँ पे राजगुरु मार्केट में भी सीसीटीवी कैमरे लगने थे। शहर में अगर बात करें तो जो स्पॉट है वहाँ पे कहाँ कहाँ कैमरे लगने और कब ये होगा कि हाँ सीसीटीवी कैमरे की निगरानी में हिसार शहर होगा?
अब आप माननीय सुभाष जी से ये बात पूछिए, जहाँ तक कैमरों का उनका लगवाने का है उसकी जानकारी मैं तो आपको नहीं दे सकता, लेकिन मैं प्रयास करूँगा कि अधिक से अधिक जगह कैमरे लगें।
सफाई व्यवस्था की बात करें हिसार में कि जिस हिसाब से ट्रैफिक व्यवस्था बढ़ रही है, हालांकि अपने इंदौर के दौर पे वाहन खड़े करने के लिए आपने वो तो घेरा तो लगवा दिया, लेकिन सफाई में अभी इतना ध्यान नहीं दिया जा रहा है। सफाई व्यवस्था झुकी तू है, बेसहारा पशु झुकी तू हैं, जैसे कि डंडोर में आप लोगों ने बहुत बड़ा प्रोजेक्ट बना लिया, लेकिन वहाँ जो गायें थी दो ढाई हज़ार तीन हज़ार, उससे बढ़ोतरी नहीं हो रही अभी तक।
देखिए, आपको इसकी अहमियत तब पता लगेगी जब हम वो गो अभयारण्य वाला जो ढाई तीन हज़ार पशु हैं उनको सड़क पर छोड़ दें तो आपको समझ में आएगी कि हमने क्या किया। पिछले पचास साल में कांग्रेस ने क्या किया। हमने एक, एक, एक पचास एकड़ का गो अभयारण्य बनाया, चार दीवारी बनवाई, हमने बाड़े लगवाए, हमने शेड्स लगवाए, हमने तीन हज़ार पशु को इकट्ठा किया। पर फिर भी मैं मानता हूँ कि इसमें हमें जो सफलता मिलनी चाहिए थी वो सफलता नहीं मिली। हम ट्राई कर रहे हैं, हम और गौशालाओं को सशक्त बनाकर वहाँ पर ये पशु भेजने के लिए प्रयासरत हैं।
जी, जैसे कि मुख्यमंत्री की एक योजना थी आयुष्मान और चिरायु योजना, उसके लिए प्रचार के लिए हम लोग देख रहे हैं फिलहाल आपके बैनर पोस्टर तो लगे हैं, नगर निगम में हाउस टैक्स भरिए और छूट पाइए, लेकिन वो जो एक तरह से बहुत बड़ी योजना थी, गरीब लोगों के लिए लाभ होने वाला था, उसका कहीं प्रचार नहीं किया जा रहा।
देखिए, वो जो प्रचार की बात है, ये जो और हाउस टैक्स की बात है, ये अलग अलग चीज़ें हैं। लोगों को ये नहीं पता कि 31 दिसंबर तक हमने उनको जो पिछला टैक्स है उस पर जो इंटरेस्ट की पेनल्टी होती है उसको हमने माफ़ किया है। तो लोगों को ये तो बताना तो पड़ेगा। और जहाँ तक आयुष्मान कार्ड की बात है और जो हरियाणा सरकार ने चिरायु कार्ड बनाए हैं, वो तो हमने जो परिवार पहचान पत्र है उसमें हमने सेलेक्ट कर लिया कि कौन-कौन लोग एक लाख अस्सी हज़ार से कम थे, उनको सबको हमने ये फैसिलिटी दे दी। और हम अब काफ़ी जगह कैंप लगा रहे हैं चिरायु कार्ड बांटने के। तो मैं समझता हूँ कि जब कार्ड उनके
आपने सर उसमें मिस्टेक भी बहुत है जी, बहुत सारी गलतियां हैं जो कि एक तरह से वो कर रहे हैं, तो उसको दुरुस्त करने के लिए भी आप लोगों ने, आप लोगों की तरफ से कोई ऐसे कैंपेन नहीं लगाए गए।
आप ये देखिए ना, गलतियां उसी से ही होंगी जो कोई काम करेगा। आप यहाँ से चलकर जाओगे तभी ठोकर खाओगे ना, लेकिन अगर आप बैठे ही रहो तो ठोकर कहाँ से खाओगे। और आप ये क्लेम करो कि भाई मैंने तो ठोकर नहीं खाई, आपने कुछ काम ही नहीं किया। अरे हम कुछ कर रहे हैं तो ही तो गलतियाँ आएँगी। हमने लगभग बीस एक लाख लोगों को कार्ड बांटने का काम किया है तो इसमें दो चार पाँच हज़ार को अगर कोई गलत कार्ड बन गया तो उसको ठीक कर देंगे ना। लेकिन अगर इस गलती से डरते हुए हम काम ही ना करें, वो अच्छी बात है क्या?
जी, तो आपके कार्यकाल में एयरपोर्ट का काम हर बार जब बात होती है आप एयरपोर्ट का जिक्र करते हैं और लोगों में ये था कि एयरपोर्ट बन रहा है, बहुत बड़ी यहाँ पे इंडस्ट्री लगेंगे, बहुत सारा बिजनेस होगा। उसी बीच में केंद्रीय मंत्री का एक बयान आता है, उसके बाद प्रॉपर्टी ऊपर थी और धड़ाम से गिरती है, तो उसको लेके जहाँ 20 लाख रुपए एकड़ था वो आ, मतलब कि सौ सौ करोड़ रुपए एकड़ हो गया था, तो अब प्रॉपर्टी डमाडोल सा बताया जा रहा है। आपको लगता है ऐसी स्थिति हो रही है?
एयरपोर्ट इसलिए नहीं बना रहे कि प्रॉपर्टी का दाम बढ़े या घटे, हम तो एक फैसिलिटी के लिए बना रहे हैं। ये तो लोग इससे लाभ और हानि देखना चाहते हैं, ये उनका आउटलुक है, हमारा आउटलुक नहीं है। हमारा आउटलुक यहाँ एयरपोर्ट बनेगा, इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनेगा। लेकिन जहाँ तक लोकसभा में जो प्रश्न पूछा और उसका जवाब मिला, तो देखिए अभी तक हमने कहीं अप्लाई नहीं किया है। एक बच्चा आठवीं में ये सोचता है कि मैं डॉक्टर बनूंगा, लेकिन पीएमटी तो वो बारहवीं के बाद ही देगा ना। नौवीं करेगा, दसवीं करेगा, ग्यारहवीं करेगा, फिर बारहवीं करेगा, फिर पीएमटी का टेस्ट देगा। अब कोई उसको आठवीं नौवीं में ये कहने लगे कि भाई तेरे तो पीएमटी नहीं है तो डॉक्टर कैसे बनेगा? अरे पीएमटी देंगे ना। तो हम ये बना रहे हैं, हमने पहले इसको लाइसेंस्ड एयरपोर्ट बनाया, फिर हमने इसमें चार हज़ार एकड़ ज़मीन जोड़ी, फिर इसमें तीन हज़ार ज़मीन और जोड़ी हमने। अब इस एयरपोर्ट के पास बहत्तर सौ एकड़ ज़मीन है। फिर हमने दस हज़ार फुट की पट्टी आप देखकर तो आए होंगे, या मैं कभी लेके चलूँ आपको?
जी, मैं देख कर भी आया हूँ, आपके साथ हम चलेंगे।
हाँ, तो दस दस हज़ार फुट की पट्टी बनना ये खेल तमाशा नहीं है। अब जब बनेगी, अब यहाँ से बड़े जहाज़ यहाँ उतरने लगेंगे, जाने लगेंगे, तब हम इंटरनेशनल के लिए अप्लाई करेंगे ना। ऐसा नहीं होता कि आपने जिस दिन सोचा उसी दिन आप सभी चीज़ें अप्लाई करें। तो सेंटर में अगर उसने ये कहा कि अभी उनके पास कोई प्रपोजल नहीं है, तो वो उसमें कोई गलत बात नहीं है। और उसने ये कहा कि उनके पास कोई प्रपोजल नहीं है, इसका मतलब ये भी नहीं है कि हरियाणा सरकार इस ओर अग्रसर नहीं है।
तो आपकी तरफ से जो आप विश्वास दिला रहे हैं लोगों को कि यहाँ से जहाज़ भी उड़ेंगे और कार्गो भी बनाए, सारी चीज़ यहाँ पे होंगी।
इतने विश्वास के साथ कह सकता हूँ कि जैसे अगर मैं ये कहूँ कि रमेश जी मेरे सामने बैठे हैं और मेरा इंटरव्यू ले रहे हैं, तो ये सत्य है ना। इतने ही सत्यता के साथ मैं आपको विश्वास दिला सकता हूँ कि यहाँ का एयरपोर्ट अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट बनेगा और विश्व का सबसे बड़ा एयरपोर्ट बनेगा।
एक इन दिनों ना एक पोस्टर का है, तरुण जैन आपके कोषाध्यक्ष है, उनका बैनर फाड़ने के लिए बड़े चर्चा हो रहा है अलग अलग, जैसे कि कोई किसी के ऊपर एक तरह से ब्लेम कर रहा है, कोई किसी के ऊपर कर रहा है। आपको क्या लगता है कि अगर तरुण जैन ने मकर संक्रांति के और इसके लोहड़ी के उपलक्ष्य में बैनर लगा दिए, उसमें कि पूरे राष्ट्रीय नेताओं की फ़ोटो और हरियाणा के मुख्यमंत्री और साथ में ओपी धन के जो प्रदेश अध्यक्ष उनकी लगा, और उन बैनरों को उतार के अभी जितने भी बैनर है या तो उसमें कि हाउस टैक्स के वो लगे हुए हैं बोर्ड की, हाँ हाउस टैक्स की छूट दी गई है, या फिर चौधरी वीरेंद्र सिंह के बैनर लगे हुए हैं, ये क्या आपके सामने कोई मामला आया है?
मेरे, मुझे कोई जो आप ये बात कर रहे हैं संज्ञान में नहीं है मेरे। बैनर्स तो दुनिया लगाती है और समय समय के बाद ये अपना जो निगम है, ये जब उनको लगता है कि शहर की ज़्यादा डिफेसमेंट हो गई तो वो उतारता भी है, पर ये रूटीन की बात है, इसमें मैं नहीं समझता कि कोई ख़ास बात है।
जी, जहाँ आप लोग बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की बात करते हैं, वहीं पे संदीप सिंह खेल मंत्री जो आपके हैं, उनके ऊपर एक महिला ने आलोचना लगाए, आरोप लगाए, उसको लेकर आप क्या कहेंगे? सरकार का क्या कदम होना चाहिए था, सरकार का क्या रवैया होना चाहिए था उसके आरोप लगने के बाद?
लॉ ऑफ the land जो इस धरती का नियम है वो चलना चाहिए, और उसमें चाहे कोई वीआईपी हो और चाहे कोई महिला हो, चाहे वो कुछ भी है, अगर वो दोषी है तो उसको सज़ा मिलनी चाहिए। और मैं समझता हूँ कि हमारा कानून इतना बड़ा है, इतना निष्पक्ष है कि दोषी को सज़ा ज़रूर देगा।
जी, कांग्रेस पार्टी की एक तरह से भारत जोड़ो यात्रा भी हरियाणा में प्रवेश कर चुकी है, दूसरा दिन आज है, तो क्या लगता है कि जो हरियाणा में प्रवेश किया, जिस हिसाब से कांग्रेस पार्टी बातचीत कर रही है, बातें कर रही है और उनकी जो भीड़ दिखाई दे रही है, उस हिसाब से आने वाले समय में इसका कुछ असर रहेगा या कुछ दिन तक ये सिमट के रहेगा?
मुझे रमेश जी ये बताइए कि कौन से भारत को जोड़ेंगे ये? उन्नीस सौ सैंतालीस में जब देश आज़ाद हुआ तो राहुल गांधी के पिता श्री राजीव गांधी जी, मैं राजीव गांधी जी का इसलिए नाम ले रहा हूँ कि ताकि ऊपर का रिलेशन बताने में दिक्कत ना आए, और उनके नाना श्री जवाहरलाल नेहरू जी और उनके पिता श्री मोतीलाल नेहरू जी, जब देश आज़ाद हुआ तो दोनों बाप बेटा ने मिलकर इस देश को तोड़ने का काम किया। पूर्वी पाकिस्तान बना, पश्चिमी पाकिस्तान बना, जोड़ने की जगह तोड़ने का काम। और उसके बाद राजा हरि सिंह ने जम्मू कश्मीर जो है वो हिंदुस्तान को दिया। पाकिस्तान का जन्म भी नहीं हुआ। इन दोनों ने सत्ता में तो कांग्रेस थी ना, नेहरू जी प्रधानमंत्री बने, इनकी सत्ता में होने के बावजूद अठहत्तर हजार वर्ग किलोमीटर जम्मू कश्मीर का उत्तरी पश्चिमी, जो आज पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर के नाम से जाना जाता है, वो खुसवाया, इन्होंने ही खुसवाया। ये देश को जोड़ने का काम था क्या? और रही सही बात जम्मू कश्मीर की धारा 370 लगाई, ये जोड़ने का काम था या तोड़ने का काम था? उन्नीस सौ बासठ में पूर्वी लद्दाख का नहीं, मैं उसी के राहुल गांधी के राहुल राहुल गांधी की आप रमेश जब आपने प्रश्न देखिए
मैं सर राहुल गांधी की बात, पिछले वर्षों में हम नहीं जाना चाहते, राहुल गांधी की हम बात करें, इस समय राहुल गांधी पूरे भारत की जो यात्रा कर रहे हैं उसका असर हरियाणा में कितना पड़ने वाला आने वाले चुनाव में?
जब आप कोई प्रश्न पूछते हैं, मैं आपको पूरा समय देता हूँ और आपको उत्तर भी मेरा सुनना चाहिए। मैं उसी के साथ जोड़ रहा हूँ।
नेहरू जी ने इस देश के हिस्से किए। नेहरू जी ने पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर बनाया। नेहरू जी ने धारा 370 लगाई। नेहरू जी ने उन्नीस सौ बासठ में पूर्वी लद्दाख का अड़तीस हज़ार वर्ग किलोमीटर चीन से खुसवाया और जब इनकी सत्ता थी, पत्थरबाजी होती थी। ये देश को जोड़ने और फिर जोड़ने के लिए अगर करना था तो श्यामा प्रसाद मुखर्जी की तरह एक देश में दो निशान, दो दो प्रधान, दो विधान नहीं होने चाहिए। उस वक्त करते ना यात्रा।
सर, पाँच सौ उंगली बराबर नहीं होती ना, कोई हो सकता है अगले के अच्छे सोच हो, उस हिसाब से जोड़ना शुरू किया और लोग जोड़ रहे हैं,
मुरली मनोहर जोशी श्रीनगर में झंडा फहराने गए क्योंकि वहाँ तिरंगा झंडा फहरता नहीं था। आज ये झंडा फहराने जा रहे हैं, वहाँ तो झंडा पहले ही फहर रहा है। देश ऑलरेडी यूनाइटेड है। ये कौन सी चीज़ जोड़ने की, जोड़ने का काम किया मोदी ने? 500 साल की जिल्लत, जो राम मंदिर हमारा बना नहीं, हमारे सबसे श्रेष्ठ हमारे देवता, हमारे कुल देवता भगवान राम, और देश आज़ाद हुआ सैंतालीस में, किसने जोड़ने की बात की? हमने जोड़ा, हमने धारा 370 हटाई।
तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि भारत जोड़ो यात्रा राहुल गांधी कर रहे हैं।
ये यात्रा किस लिए? बिल्कुल झूठ का पुलिंदा। मतलब आप, कुछ लोग तो शहीद होते हैं इसलिए शहीद कहलाते हैं, कुछ लोग कोशिश करते हैं कि उंगली कटाकर शहीद हो जाएं, लेकिन राहुल जी तो बिना उंगली कटाए शहीद होने का नाटक कर रहे हैं। मतलब कौन, कौन सा भारत जोड़ रहे हैं ये? इनसे परिवार जुड़ता नहीं है, इनसे पार्टी जुड़ती नहीं है। इन्होंने राष्ट्रीय अध्यक्ष जो है उसका रिजाइन जो किया, उसके बाद कोई राष्ट्रीय अध्यक्ष ही नहीं बना कई साल तक।
तो इस यात्रा का फायदा भी भाजपा को होने वाला है,
ये तो बिल्कुल, ये तो यात्रा किस बात की, ये घूमने हमें नहीं, हमने हमारा इससे कोई असर ही नहीं पड़ना।
आपको फायदा हुआ इसका?
आ रही है, जा रही है,
कोई असर नहीं है, कोई फायदा नहीं है।
नहीं कोई असर
चलो, समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर साहब।
नहीं। धन्यवाद आपका।